नमस्कार आप सभी का स्वागत है मगट टीवी में मैं हूँ आपके शाथ अंकेता इस वक्त की एहम खबरों के तेकारी थाना अंतरगत राज तेकारी स्कूल में एक दिना कठाई से 24 को या सुचना प्रात्वी थी कि राज इंटर कॉलेज परिशर में एक लड़का का सब एक इस मामले को काफी गंब्रीता से लिया गया था तddhah इस मामले में के तोरी तनोसंधान के लिए तुड़न वहां पर जैसे ही सुचना मिले तुड़न वहां फर रखना की टीम को बेज आ गया और अन्य héORT पतादिकारियों को भीजा गया इस मामले की प्रभीरता को देखते हुए इस मामले की उद्वेदन के लिए तता इसमें जो सामिल अप्राद कर्मी है उनकी दिरफदारी के लिए एडिशनल एस्पी गया कि इसमें एक विशेश्टीम अगफिल किया गया था और जिसमें अप्राद कर्मी है इसमें एफेसल की टीम को यथा जोग स्कुएट की टीम को भी साक्ष संकुलन के लिए भेजा गया था और हमारे द्वारा भी वहाँ पर जा करके इस पूरे मामले की समिच्छा की गई थे और सीसी टीवी फुटेज का भी अभलोकन किया गया था तो जो भ एक बिदी वुरूद बालक का सनलिप्ता है खास करके जो CCTV फुटेज हमें प्राप्त हुआ था उसके अधार पर तकनिकी जो अनुसंधान है उसके आधार पर ये पाया गया कि एक बिदी वुरूद बालक को निरुद किया गया और उसके सपास से एक मुबाइल फून बराम पिता रामाशीज डास जो की चाबनी टिकारी करने वाला है उसकी गिरफतारी की गई है और उसके पास से भी एक मुबाइल फोन बरामत किया गया है जो पक्राया हुआ अभ्यूक्त है उससे जब पूछताच किया गया तो इसके द्वारा बताया गया कि यहां मृतक की छोटी द्वारा उसको गाली ग्लोज और मारने की धंकी भी दिया गया था और इसी बीच में मृतक का अने स्कूल के कुछ अने लड़कों के साथ भी बिवाद हुआ जिसके बाद यह जो व्यक्ति है इसके द्वारा अने लड़कों के साथ प्लानिंग करके इस प्रकारी घटना को अठाइस से चौविस को कारिद किया गया है और किसी को शक्त नहों इसके लिए उसके शब को बिल्ट में पंदा बना करके चात्राबास में उसको लटका दिया गया था इस प्रकार से इस मामले में एक व्यक्ति की गिरुफतारी एक अपरादी की गई है तथा एक अन्य जो व की यादागा ठिद्द्द्द्द्टि ट्केट कैने की की तिया थे खड़ी में एक बторोस्त्वादी आत्स प्रमइड है जा क्परादी की आत्पिझा की एक। तियसके वग्या कसे शराफ्ना